नमस्कार, कॉटन कॉम्प्लेक्स मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। आज पच्चीस फरवरी, कल के सेशन में हमने देखा cotton बाईस हज़ार के ऊपर स्टेबल था फ्रेश बाइंग के चलते। वहीं कपास हमने रेंज बाउंड होते हुए देखा, प्राइसेस बारह सौ इक्यावन पे क्लोज होता हुआ दिखाई दिया। प्रेशर हमने बनते हुए देखा cotton सीड ऑयल के मार्च वायदे में, जहां पे प्राइसेस बाईस सौ बत्तीस का लेवल छूता हुआ दिखाई दिया डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ। उम्मीद थी भी, जिस ढंग से तेईस बीस के लेवल तोड़ने के बाद हमने एक अच्छा खासा बाउंस देखा, एक पुल बैक भी उम्मीद थी जो बाईस चालीस से बाईस बीस के बीच में आना चाहिए और एग्जैक्टली हमने वही लेवल्स को बनते हुए देखा। डोमेस्टिक मार्केट में हमने देखा लेवाली में थोड़ी कमजोर पड़ी थी पिछले हफ्तों में, जिस ढंग से भाव में एकाएक बड़ी तेजी बनते हुए दिखाई दी थी, बट कहीं ना कहीं अब समझ में आ रहा है कि मार्केट में जो थोड़ा ओवरबॉट कंसर्न बना था वो निकल चुका है और फिर से मार्केट टेक्निकली साउंड है बाइंग करने के लिए। फंडामेंटल साइड में हमने कोई बड़ा चेंजेस आते हुए नहीं देखा है। ओवरऑल पिछला फंडामेंटल है वही कैरी इन है। सभी एग्री के अंदर तेजी की वजह से एक सेंटिमेंट आज पॉजिटिव बनता हुआ दिखाई देगा, बट आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा बाईस सौ चालीस। बाईस सौ चालीस के ऊपर निकलने पे हमें एक कंफर्मेटिव बाइंग बनेगी और जो बाईस सौ छप्पन का लेवल तोड़ दिया तो हम वापस बाईस सौ नब्बे से लेकर तेईस सौ बीस के हर्डल पे जाकर रुकते हुए दिखाई देंगे। इंटरनेशनल मार्केट की बात करें तो यहाँ पे भी हमने करीबन डेढ़ परसेंट के करीब की तेजी देखी है। आइस cotton की अगर बात करें तो हाई में पचानवे पॉइंट वन फाइव का लेवल टेस्ट किया है। वहीं ब्लूमबर्ग cotton ने भी आज सवा परसेंट से ज़्यादा की तेजी दिखा के अट्ठाईस सेंट तक का लेवल दिखा चुका है। चाइना में हमने थोड़ा बहुत पुल बैक आते हुए देखा, but in all things have been positive technically and fundamentally, जो आने वाले दो तीन सेशन में भी तेजी का रुख कंटिन्यू रखेगा। साथ में जो शॉर्टेजेस रॉ मटेरियल की हो रही है ये कहीं ना कहीं प्राइजेस को आने वाले दिनों में और सपोर्ट करता हुआ दिखाई देगा। चार्टिकली भी अगर हम बात करें तो आइस cotton फिर से मार्केट एक अच्छा पॉजिटिव मूव दिखा रहा है। पचानवे सेंट के ऊपर लग रहा है, अट्ठानवे की तरफ मार्केट जा सकता है। टू आवर्स के चार्ट पे देखें तो आर एस आई पॉजिटिव zone में है। चॉपी इंडिकेटर काफी लो आ चुका है जो कहीं ना कहीं संकेत देता है अगला एक हफ्ता मार्केट एक सीमित दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा, जबकि मैकडी पॉजिटिव है और एस टी सी भी पॉजिटिव, जो कहीं ना कहीं संकेत देता है market slowly and steadily positive zone में ही कंटिन्यू रहेगा। फिफ्टी डे मूविंग एवरेज और साथ में एक सौ सत्ताईस पॉइंट दो परसेंट के रिट्रेसमेंट के ऊपर जब तक मार्केट होल्ड है हम ऊपर में छियानवे से अट्ठानवे तक का भी लेवल दिखा सकते हैं, बट धीरे धीरे अगले हफ्ते में वॉलेटिलिटी कम होती जाएगी, मार्केट एक सीमित दायरे में ट्रेड करते हुए दिखाई देगी। वहीं अगर हम डोमेस्टिक मार्केट पे कॉटन सीड ऑयल की, की बात करें तो दो ओवर्स के चार्ट पे हमने एक अच्छा खासा मूव नेगेटिव आते हुए देखा और प्राइजेस इचिमोकू क्लाउड के अंदर पहुंच चुका है। कहीं ना कहीं बाईस सौ बीस का जो अड़हत्तर पॉइंट छह परसेंट का रिट्रेसमेंट लेवल था यहाँ पे आके मार्केट सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है। आज अगर बाईस सौ चालीस के ऊपर अगर प्राइजेस निकल जाता है तो कहीं ना कहीं हमें उम्मीद है कि ये क्लाउड के बाहर निकल जाएगा और फिर से प्राइजेस बाईस सौ नब्बे पिचानवे तक का लेवल दिखा सकता है। बट इन ऑल बड़ी तेजी के लिए फिर से हमें तेईस सौ बीस का लेवल पे ध्यान रखना है। चार्टिकली अगर हम बात करें तो आर एस आई नीचे से ओवरसोल्ड जोन से अभी घूमती हुई नजर आ रही है, वॉलेटिलिटी रेंज बाउंड दिखा रही है और साथ में वी आई भी दिखा रहा है कि काउंटर अब नेगेटिव से पॉजिटिव में आता हुआ दिखाई देगा। तो इन ऑल आज कॉटन सीड ऑयल के लेके चलिए।
जो बाईस सौ नब्बे तक का लेवल दिखा सकता है। cotton के अंदर भी तेजी का रुख रहेगा जो बाईस हजार दो सौ पचास से तीन सौ तक का लेवल दिखा सकता है। और कपास में भी तेजी का रुख रहेगा जो बारह सौ पैंसठ तक का लेवल दिखा सकता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल में हम आप तक इक्विटी, कमोडिटी, करेंसी के अपडेट टाइम टू टाइम लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।